नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों एक बार फिर आपके लिए एक और नई जानकारी लेकर आपके सामने हाजिर हो चुके हैं। जैसे कि दोस्तों आप नोटिफिकेशन में देख पा रहे हैं, पेंशन धारक बुरी खबर। जी हाँ दोस्तों, यह तीन बड़े कारण हैं पेंशन ना मिलने के, और दोस्तों पेंशन रुकने के भी ये तीन बड़े कारण हैं जिनकी वजह से आपकी पेंशन अभी तक आपके खाते में ट्रांसफ़र नहीं की गई है। अब दोस्तों इसमें विधवा महिलाएँ शामिल की गई हैं और दिव्यांग दिव्यांग व्यक्ति भी शामिल किए गए हैं और दोस्तों बुजुर्ग व्यक्ति भी, इन तीनों की पेंशन रुकी हुई है। और क्या कारण है, तीन बड़े कारण इस वीडियो में आज हम आपको बताने वाले हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पर वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और आपको सभी जानकारी डिटेल वाइज में यहाँ पर बताते हैं। दिव्यांग पेंशन धारक, वृद्धावस्था पेंशन धारक और विधवा महिलाएं पेंशन धारक, सरकार की तरफ से पिछली बार जो पेंशन दिया गया था वह काफ़ी समय से रुका हुआ था। जो तीन महीनों का पैसा है रुका हुआ था वह सरकार भेज रही थी, दोस्तों भेज नहीं रही थी, लेकिन अब सरकार वह पैसा सभी पेंशन लाभार्थियों के खाते में ट्रांसफ़र किया जा रहा है। लेकिन अभी भी कुछ ऐसे पेंशन लाभार्थी हैं जिन्हें यह लाभ प्राप्त नहीं हो रहा है, बाकियों को हो रहा है। आपके खाते में पेंशन ना पहुंचने के कारण क्या है वह हम आपको बताने वाले हैं, लेकिन उससे पहले मई, जून, जुलाई इन तीनों महीनों का पैसा सरकार कब आपको देगी इसके बारे में आपको यहाँ पर डिटेल में जानकारी देने वाले हैं। इसकी भी जानकारी आपको यहाँ पर दी जाएगी। सबसे पहले आप यह कारण जान लीजिए जिनकी वजह से पेंशन रुक जाती है, आप तक आपको पेंशन का लाभ नहीं प्राप्त हुआ है, आपके खाते में पेंशन नहीं पहुंची है और समय से दोस्तों समय से आपको लाभ प्राप्त नहीं दिया जाता है पेंशन का। अगर आप भी पेंशन रुकी हुई है आपकी भी, तो आपको यह जानना बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही आवश्यक हो जाता है, क्योंकि जब तक आप नहीं जानेंगे तो आप इसका सॉल्यूशन कैसे ढूंढ पाएंगे। सबसे पहले सभी पेंशन लाभार्थियों को अपनी पेंशन का जो दोस्तों kyc है वह कराना होगा। यह सरकार ने अनिवार्य कर दिया है यहाँ पर सभी पेंशन धारकों को। यह प्रक्रिया सरकार द्वारा ऑनलाइन चलाई गई है। आप सी एस सी दोस्तों यानी कि जन सेवा केंद्र में जाकर अपनी जो kyc है वह पूरा करा सकते हैं, या फिर आप घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से पूरा कर सकते हैं अपनी kyc को। लेकिन जो आपका मोबाइल नंबर है वह आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए, तभी आप घर बैठे kyc पूरा करा सकते हैं।
चाहे आप किसी भी पेंशन लाभार्थी हो, किसी पेंशन का लाभ ले रहे हो, जैसे कि वृद्धावस्था पेंशन लाभार्थी है, दिव्यांग पेंशन लाभार्थी है, या फिर दोस्तों विधवा महिला पेंशन लाभार्थी है, आप कोई से भी पेंशन लाभार्थी हो, आपको kyc करानी करानी है। तीनों पेंशन लाभार्थियों के लिए अनिवार्य है। यदि आप अपनी पेंशन की kyc नहीं कराते हैं तो आपका जो पैसा है दोस्तों पेंशन का, वह रुक सकता है। हालांकि वह पैसा अभी आपको मिल रहा है, सरकार इसका दोस्तों सरकार ने अल्टीमेट भी यहाँ पर जारी कर दिया है। जो पेंशन लाभार्थी अपनी पेंशन का kyc नहीं कराते हैं, भविष्य में उन्हें कोई भी पेंशन का लाभ नहीं दिया जाएगा, उनके खाते में पेंशन का कोई भी पैसा ट्रांसफ़र नहीं किया जाएगा। उन्हें पैसा तभी दिया जाएगा जब वह kyc कंप्लीट करा लेते हैं, पूरी करा लेते हैं। यह सबसे बड़ा कारण है दोस्तों आपकी पेंशन आपके खाते में ना पहुंचने का, पेंशन रुकने का, जिस वजह से उन्हें पेंशन का लाभ नहीं दिया जा रहा है। अब दोस्तों यहाँ पर देख रहे हैं आप, दूसरा सबसे बड़ा कारण पेंशन ना आने का और पेंशन रुक जाने का, ये आप जान लीजिए। यह सबसे बड़ा कारण है आपके बैंक खाते में, खाते से जुड़ा हुआ है दोस्तों। पहले जो हमने आपको बताया वह दोस्तों kyc था, लेकिन जो हम आपको बताने वाले हैं जो कारण है वह आपकी बैंक kyc से जुड़ा हुआ है, और जो हमने पहले आपको बताया वो पेंशन kyc से जुड़ा हुआ था। यदि आप अपने बैंक में दोस्तों आधार कार्ड, मोबाइल नंबर और दोस्तों पैन कार्ड जमा नहीं कराते हैं तो आप जल्द से जल्द यह कार्य कंप्लीट करा लीजिए दोस्तों, क्योंकि अगर आप यह कार्य समय रहते हुए पूरा कर लेते हैं तो आपके बैंक खाते का kyc पूरा हो जाएगा। अगर आप दोस्तों नहीं कराते हैं तो आपके बैंक खाते का kyc पूरा नहीं होगा। सरकार सभी पेंशन लाभार्थियों को kyc कराने के लिए इसलिए जोर डाल रही है ताकि सरकार को पता चल सके जो हम पैसा दे रहे हैं वह सही लाभार्थियों को मिल रहा है, कोई गलत तरीके से पेंशन लाभ प्राप्त ना कर सके। जो पात्र हैं उन्हें पैसा पेंशन का लाभ दिया जाए। जब तक आप अपनी पेंशन kyc और बैंक खाते की kyc नहीं करा लेते हैं तब तक आपका पेंशन का पैसा जो है दोस्तों आपको लाभ प्राप्त नहीं किया जाएगा, आपको लाभ नहीं भेजा जाएगा। जब आपको यह कार्य पूरा कर लेते हैं फिर सरकार आपके खाते में दोस्तों वेरीफाइड कर लेगी। जब आप अपने खाते की पेंशन की kyc कराते हैं और खाते की kyc पूरा करा लेते हैं तो दोस्तों उसके बाद सरकार आपका जो खाता है पेंशन है उसे वेरीफाइड करेगी। जब तक आपका खाता वेरीफाइड नहीं होगा सरकार आपके खाते में पेंशन का पैसा जो है वह एक भी किस्त नहीं ट्रांसफ़र करेगी, कोई भी पैसा आपके खाते में नहीं भेजा जाएगा। अब दोस्तों बात करते हैं तीसरी सबसे बड़ी गलती के बारे में। दोस्तों हमने यहाँ पर आपको दो बड़ी गलती बता दी है, अब बात करते हैं तीसरी बड़ी गलती की। आपके सभी दस्तावेज में एक जैसा नाम आपका होना चाहिए, जैसे कि आपका पता हो जाता है, आपका नाम हो जाता है, एक जैसा नाम होना चाहिए, कोई से भी मात्रा में गलती नहीं होनी चाहिए।
अगर कहीं गलती पाई जाती है तो फिर भी आपका लाभ प्राप्त नहीं होगा, क्योंकि सरकार आपका खाता वेरीफाइड नहीं कर पाएगी। उनके मन में विचार चलेगा यहाँ पर नाम अलग है और यहाँ पर नाम अलग है, यहाँ पर पता अलग दिया हुआ है, यहाँ पर पता अलग दिया हुआ है। इसलिए दोस्तों बहुत ही ज़रूरी हो जाता है कि सभी दस्तावेज़ में आपका जैसा नाम होना चाहिए, क्योंकि सरकार आपकी जो पेंशन और आपका खाता वेरीफाइड नहीं कर पाएगी। अगर गलती पाई जाती है रद्द कर दिया जाएगा। इसलिए जिन पेंशन धारकों के दस्तावेजों में यह गलती है वह जल्द से जल्द अपनी गलती को सुधार लें और दोबारा से सभी दस्तावेज अपने बैंक में जाकर जमा कर दीजिए, जैसे कि आपका पैन कार्ड है, आधार कार्ड है, मोबाइल नंबर है और बैंक की जानकारी सही होनी चाहिए। यह सभी एक बड़ा कारण है आपकी पेंशन ना आने का। दोस्तों माफ़ कीजिएगा, आपकी पेंशन ना आने का, रुकने का। अब हम आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आने वाले महीनों की जो पेंशन है वह कब आपको मिलने जा रही है। हर राज्य में पेंशन राशि सरकार की तरफ से एक समय में दी जाती है। समझिएगा दोस्तों, यहाँ पर बहुत जानना, बहुत ही समझना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। जैसे कि जनवरी, फरवरी, मार्च, इन तीनों महीनों का जो पैसा है सरकार ने दोस्तों चौथे महीने के पहले सप्ताह में ट्रांसफ़र किया है, यानी कि आपको अप्रैल महीने में पैसा भेजा भेजा गया है। सरकार की तरफ से सभी का जो पैसा है वह ट्रांसफ़र कर दिया गया है, लेकिन कुछ ऐसे लाभार्थी हैं जिन्हें अभी भी पेंशन का लाभ नहीं मिल रहा है, उनके खाते में पैसा नहीं पहुंच पा रहा है। अगर आप समय रहते हुए यह सभी कार्य पूरा कर लेते हैं जो हमने आपको बताए हैं, तो आपके खाते में जल्द से जल्द सरकार द्वारा पेंशन ट्रांसफ़र का पैसा जो है वह आपके खाते में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। अगर आपकी पेंशन रुकी हुई है पाँच महीने की दोस्तों, छः महीने की, सात महीने की, जितनी भी आपकी पेंशन रुकी हुई है, अगर आप सभी गलतियाँ अपनी ठीक कर लेते हैं जो हमने आपको यहाँ पर बताई हैं, तो आपका पैसा ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा और भविष्य में कोई भी यहाँ पर आपकी जो पेंशन है उसे देखते हुए नहीं रोका जाएगा। पेंशन की तीन किस्तें एक साथ भेजी जाती हैं और दोस्तों कई राज्य में तो दोस्तों एक एक किस्तें हैं वह अलग अलग राज्य सरकार द्वारा वह हर महीने ट्रांसफ़र की जाती है। दोस्तों आप जिस भी राज्य में रह रहे हैं उस राज्य में आपको पर मंथ किस्त दी जाती है, दो महीने में एक बार दी जाती है या तीन महीने में एक बार दी जाती है। आप नीचे हमें कमेंट बॉक्स में जाकर ज़रूर बताइएगा, फिर हम आपको बताते हैं जो आपकी पेंशन है वो किस वजह से रोकी गई है और क्या कारण है आपकी पेंशन रोके जाने का। यह सभी जानकारी फिर हम आप फिर हम आपको बताएंगे। यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई भी सवाल है, कोई भी डाउट है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर हमसे पूछ सकते हैं, आपके सभी सवाल का जवाब दिया जाएगा। यदि दोस्तों आपको हमारी दी हुई जानकारी थोड़ी सी भी पसंद आई है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है, जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नई नई जानकारी लाने के लिए। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों, अब हम यहाँ पर आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।